नमस्कार प्यारे बच्चों, राम राम। कैसे हो? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, अपनी RPSC SI भर्ती परीक्षा 2023 के लिए टेस्ट सीरीज चल रही है। तो अब तक अपनी 7 टेस्ट सीरीज कंप्लीट हो चुकी है और आज के सेशन में अपन बात करेंगे 8वीं टेस्ट सीरीज़ के ऊपर। इससे पहले वाले टेस्ट सीरीज़ प्यारे बच्चों अगर आपने नहीं देखी है तो Infusion Notes के यूट्यूब चैनल से आप ये कंप्लीट है जो पीछे वाली टेस्ट सीरीज़ है वो चेक कर सकते हो। और प्यारे बच्चों, सुनने में आ रहा है कि जल्द ही SI भर्ती परीक्षा 2023 का विज्ञापन जारी होने की संभावना है। चुनावी साल है प्यारे बच्चों, तो इसी साल के अंदर SI भर्ती परीक्षा और RS की बड़ी भर्ती परीक्षा है आयोजित होने की संभावना है। तो प्यारे बच्चों, आप अगर SI भर्ती परीक्षा की तैयारी मन लगाकर करना चाह रहे हो, वास्तव में आप चाह रहे हो कि मुझे SI परीक्षा पास करनी है, तो ये टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत ही शानदार और फ़ायदेमंद साबित होने वाली है। ये जितने भी मैं क्वेश्चंस आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, ये कहीं ना कहीं प्रतियोगिता परीक्षा में ज़रूर पूछे गए हैं। चाहे लास्ट ईयर की जो भी एग्ज़ाम हुई है उनमें ये जीके से जुड़े हुए सामान्य जानकारी के प्रश्न है वो पूछे गए हैं। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इनको आप ज़रूर एक बार देखिएगा। और इसके अलावा जो हिंदी वाला पार्ट आपका, तो हिंदी की टेस्ट सीरीज़ वाला पार्ट भी अपन जल्दी ही लेकर आएंगे। तो हमारी कोशिश रहेगी कंप्लीट आपका जो पार्ट है हिंदी और जीके वाला वो आपका टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से करवाया जाए। थ्योरी वाला पार्ट अगर आप पढ़ना चाह रहे हो, हैंड रिटन नोट्स आप पढ़ना चाहते हो, तो Infusion Notes के द्वारा बहुत ही शानदार और सरल भाषा के अंदर हैंड रिटन नोट्स बनाए गए हैं। तो आप Infusion Notes के हैंड रिटन नोट्स लीजिएगा और अच्छी तरह से अपनी थ्योरी वाला पार्ट है वो कंप्लीट कीजिएगा। और साथ ही साथ में ये टेस्ट सीरीज़ है उसको भी ज्वाइन कीजिए, जिससे आपकी तैयारी और बेहतर हो सके। चलिए आज शुरू करते हैं टेस्ट सीरीज़ का जो पहला प्रश्न है वो देखिएगा। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, राव मालदेव का राज्याभिषेक किस जगह पर हुआ था, कौन से स्थान पर इनका राज्याभिषेक हुआ था? तो ऑप्शन है मेहरानगढ़, सोनार किला, लोहागढ़ या फिर सोजत। कौन सी जगह हुआ था प्यारे बच्चों? सोजत में। सोजत स्थान है, सोजत पाली के अंदर पड़ता है सोजत स्थान है, तो वहां पर राव मालदेव का राज्याभिषेक हुआ था। तो ऑप्शन नंबर डी आपका इसके अंदर क्या हो गया, सही जवाब हो गया। प्रश्न को आपको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना है, जल्दबाजी नहीं करनी, आराम से प्रश्न को पढ़कर उसके बाद में उसको उसके ऑप्शन है उनको देखिएगा, उसके बाद में आपको क्या जवाब देना है। प्यारे बच्चों, जल्दबाजी अगर आप करोगे तो आपको प्रश्न आते हुए आप गलत कर बैठोगे, तो ऐसी गलती अपने को नहीं करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेगा, मुगल शासक शाहजहां ने जसवंत सिंह को कौन सी उपाधि दी? ये उपाधि दी गई है, उपाधियों का टॉपिक्स है, एक चार्ट बनाकर आप इनका ये देख सकते हो किसने किसको कौन सी उपाधि दी। महात्मा गांधी की ने किसको दी, सुभाष चंद्र बोस ने या जवाहरलाल नेहरू ने, इनके बारे में भी कई बार प्रतियोगिता परीक्षाओं में प्रश्न पूछा गया है। तो उपाधियों वाला जो टॉपिक है वो एक चार्ट बनाकर आप एक बार याद कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिएगा, मुगल शासक शाहजहां के द्वारा जसवंत सिंह को जो उपाधि दी गई थी उसका क्या नाम था प्यारे बच्चों? ऑप्शन है राव राजा, महाराजा, सवाई राजा या राजा धीराज। इनमें से कौन सी उपाधि मुगल शासक शाहजहां के द्वारा जसवंत सिंह को दी गई थी? तो महाराजा की उपाधि दी गई थी। तो ये उपाधि आपको ध्यान में रखनी है, कौन सी उपाधि है? महाराजा की उपाधि है, मुगल शासक शाहजहां के द्वारा जसवंत सिंह को दी गई थी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका इसके अंदर क्या हो गया, सही जवाब हो गया। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, जोधपुर में राई के बाग के निर्माण किस रानी ने करवाया था? जोधपुर के अंदर जो राई का बाग है, तो ये भी अपने आप में एक प्रश्न हो गया कि आपसे पूछ लिया जाए कि राई का बाग स्थान कौन सी जगह पर है, तो जोधपुर जिले के अंदर स्थित है। तो राई के बाग का निर्माण किस रानी के द्वारा करवाया गया था? तो प्यारे बच्चों, उस रानी का नाम था जसवंत देव। क्या नाम था? जसवंत देव के द्वारा राई का बाग है उसका निर्माण करवाया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसके अंदर क्या हो गया, सही जवाब हो गया। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, दुर्गादास का पालन पोषण माता द्वारा किस जगह पर किया गया था? दुर्गादास थे, इनका पालन पोषण माता द्वारा कौन से स्थान पर किया गया था? तो प्यारे बच्चों ऑप्शन है लूणवा, नाडोल, सोजत या इनमें से कोई नहीं। तो कौन से स्थान पर हुआ था प्यारे बच्चों, आपको ध्यान में रखना है, लूणवा स्थान है, वहां पर दुर्गादास का पालन पोषण किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसके अंदर क्या हो गया, सही जवाब हो गया। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, मालदेव ने राजा बनने के बाद कौन सी उपाधि धारण की? मालदेव जब राजा बना उसके बाद में उन्होंने कौन सी उपाधि धारण की थी? वो उपाधि थी प्यारे बच्चों हिंदू बादशाह की उपाधि। जब मालदेव राजा बन गया था उसके बाद में उन्होंने हिंदू बादशाह की उपाधि है वो धारण करी थी। तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। अगला प्रश्न है, जोधपुर में स्वरूप सागर को जाना जाता है। जोधपुर के अंदर जो स्वरूप सागर बना हुआ है उसको किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है लाल सागर, मोती तालाब या अमर सागर या बहुजी तालाब। किस नाम से जाना जाता है? जोधपुर का जो स्वरूप सागर है उसको बहुजी तालाब के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? बहुजी तालाब के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। अगला ऑप्शन है, प्रश्न है, मारवाड़ रियासत में सामंत प्रथा का वास्तविक संस्थापक कौन था? सामंत की जो प्रथा थी उसका वास्तविक संस्थापक कौन था प्यारे बच्चों? ऑप्शन है राव जोधा, मालदेव, राम सिंह या जसवंत सिंह। मारवाड़ रियासत में जो सामंत प्रथा थी उसका वास्तविक संस्थापक था प्यारे बच्चों जसवंत सिंह। कौन था? जसवंत सिंह है जो वास्तविक संस्थापक है वो थे। ऑप्शन नंबर डी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, 1638 ईस्वी में जसवंत सिंह का राज तिलक किस जगह के ऊपर हुआ था? कौन से स्थान पर इनका राज तिलक है वो किया गया था? 1638 ईस्वी में जसवंत सिंह का राज तिलक है कहाँ पर हुआ था प्यारे बच्चों? आगरा के अंदर। आगरा के अंदर कहाँ पर हुआ था? आगरा जो अभी वर्तमान में उत्तर प्रदेश राज्य के अंदर स्थित है, तो आगरा के अंदर है इनका ये राजाभिषेक है, राज तिलक है किया गया था। अगला ऑप्शन देखिएगा, प्रश्न देखिएगा, कालिंद्री में अजीत सिंह को किसके संरक्षण में रखा गया था? कालिंद्री है वहां पर अजीत सिंह को किसके संरक्षण में रखा गया था? तो प्यारे बच्चों मुकुंद दास के संरक्षण के लिए रखा गया था। ऑप्शन नंबर सी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। प्रश्न को एक बार ध्यान से आप देखिएगा, कालिंद्री में अजीत सिंह को किसके संरक्षण में रखा गया था? तो मुकुंद दास के संरक्षण में इनको रखा गया था।
अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, दुर्गादास की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? दुर्गादास है उनकी मृत्यु इनमें से कौन से स्थान पर हुई थी प्यारे बच्चों? तो उनकी मृत्यु हुई थी उज्जैन में। और उज्जैन वर्तमान में कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है उज्जैन। वहां पर दुर्गादास की है जो मृत्यु हुई थी। मारवाड़ के राजा सूजा के समय बीकानेर के किस शासक ने हमला किया था? मारवाड़ के राजा सूजा के समय बीकानेर का कौन सा शासक था जिन्होंने हमला किया था? तो बीकानेर के जो बीका राजा थे, बीका शासक है, उन्होंने मारवाड़ के राजा सूजा के समय बीकानेर के राजा ने क्या किया था? हमला किया था। तो ये आपको नाम ध्यान में रखना है, राजा बीका, शासक बीका ने यह हमला किया था। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, 1533 ईस्वी में नागौर के दौलत खान को मालदेव ने किस युद्ध में पराजित किया था? प्रश्न को एक बार ध्यान से देखिएगा। 1533 ईस्वी में नागौर के दौलत खान को मालदेव ने किस युद्ध में पराजित किया था? कौन सा युद्ध हुआ था? हीराबाड़ी का युद्ध हुआ था प्यारे बच्चों। हीराबाड़ी का युद्ध कब हुआ? 1533 ईस्वी में। यह आपको ध्यान में रखना है कि 1533 ईस्वी में नागौर के दौलत खान को मालदेव ने किस युद्ध में पराजित किया था? हीराबाड़ी का युद्ध। तो हीराबाड़ी का युद्ध कब हुआ? 1533 में। किस किस के बीच में हुआ था? दौलत खान और मालदेव के बीच में। तो ये जो लिंक आपस में बन रहे हैं वो आपको ध्यान में रखने हैं। युद्ध कब हुआ, किस किस के बीच में हुआ, कौन सा युद्ध था, युद्ध का क्या नाम था? हीराबाड़ी का युद्ध 1533 में दौलत खान और मालदेव, और पराजित हुआ, दौलत खान पराजित हुआ और मालदेव है वो इसके अंदर विजयी हुआ था। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ऑप्शन नंबर बी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। अगला देखिएगा प्रश्न है, मोटा राजा उदय सिंह और चंद्रसेन सेन के बीच में कौन सा युद्ध हुआ था? मोटा राजा उदय सिंह और चंद्रसेन के बीच में युद्ध हुआ था प्यारे बच्चों, लोहावट का युद्ध। लोहावट का युद्ध है वो किन किन के मध्य हुआ था? मोटा राजा उदय सिंह और चंद्रसेन के बीच में ये लोहावट का युद्ध हुआ था। ऑप्शन नंबर डी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया।
अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, राव जोधा के किस पुत्री की शादी कुंभा से करवाई गई थी? राव जोधा थे, उनके उसकी जो पुत्री थी कौन सी थी, उनकी शादी कुंभा से करवाई गई थी। तो उस पुत्री का नाम था श्रृंगार देवी। क्या नाम था? श्रृंगार देवी थी। उनकी शादी कुंभा से हुई थी। श्रृंगार देवी किन की पुत्री थी? राव जोधा की पुत्री थी। तो ये आपको इसमें ध्यान में रखना है। ऑप्शन नंबर ए इसमें आपका सही जवाब हो गया। चलिए अगला प्रश्न है वो देखिएगा, इनमें से कौन से ग्रंथ जसवंत सिंह के द्वारा लिखे गए थे? ये जो ग्रंथ लिखे हुए हैं इनमें से जसवंत सिंह ने कौन कौन से ग्रंथ लिखे थे? प्रबोध चंद्र, भाषाभूषण, अप्रोक्ष सिद्धांतर। तो ये तीनों के तीनों ग्रंथ है वो जसवंत सिंह के द्वारा लिखे गए थे। ऑप्शन नंबर डी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। पाहोबा के युद्ध में मालदेव ने बीकानेर के किस राजा को हराया था? कौन से राजा को हराया था प्यारे बच्चों? राठौड़ बिंदा को पाहोबा के युद्ध में मालदेव ने हराया था। तो ये युद्ध किन किन के बीच में हुआ था? पाहोबा का युद्ध मालदेव और बीकानेर के राजा राठौड़ बिंदा के बीच में ये युद्ध हुआ था। उस युद्ध का नाम था पाहोबा का युद्ध। पाहोबा युद्ध है इन दोनों के मध्य हुआ था। आगे जो प्रश्न है वो देखिएगा, 30 वर्षीय युद्ध का नेतृत्व मारवाड़ के लिए किसने किया था? जो 30 वर्षीय युद्ध हुआ था इसका नेतृत्व है मारवाड़ के लिए किसके द्वारा किया गया था? दुर्गादास के द्वारा। किसने किया था प्यारे बच्चों? दुर्गादास के द्वारा इसका नेतृत्व है किया गया था। ऑप्शन नंबर सी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, जोधपुर में चित्र पैलेस का निर्माण किस राजा ने करवाया था? जोधपुर के अंदर जो चित्र पैलेस है उसका निर्माण किस राजा के द्वारा करवाया गया था? राजा उमेद सिंह के द्वारा। किसके द्वारा करवाया गया था? राजा उमेद सिंह के द्वारा जोधपुर का जो चित्र पैलेस है उसका निर्माण करवाया गया था प्यारे बच्चों। चलिए नेक्स्ट अगला प्रश्न है वो देखिएगा, दौलत भन की उपाधि जहांगीर ने किसको दी थी? कौन से शासक या राजा को दी थी? तो प्यारे बच्चों गज सिंह है, उनको जहांगीर के द्वारा दौलत भन की वो उपाधि है वो दी गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही जवाब हो गया। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, 1835 ईस्वी में एरिनपुरा में जोधपुर लीजल का गठन किस राजा के काल में किया गया था? कौन से राजा के काल में 1835 ईस्वी में एरिनपुरा में जोधपुर लीजल का गठन है वो किया गया था? तो प्यारे बच्चा मान सिंह राजा है उसके काल के अंदर है जोधपुर लीजल का गठन है किया गया था। कब किया गया था? 1835 ईस्वी के अंदर। तो ऑप्शन नंबर बी आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। अगला प्रश्न है वो देखिएगा, मारवाड़ में कन्यावध को रोकने के लिए किस राजा ने कठोर रूप से नियम लागू किए थे? कौन से राजा थे उन्होंने कन्यावध को रोकने के लिए नियम कानून बनाए थे? तो राजा तख्त सिंह ने। कौन से राजा थे? तख्त सिंह के द्वारा कन्यावध को रोकने के लिए कठोर नियम है वो बनाए गए थे। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, मारवाड़ के किस राजा ने मुगलों के सामने निरंतर युद्ध जारी रखा था? मुगलों के सामने निरंतर जारी युद्ध किस मारवाड़ राजा ने रखा था? उस मारवाड़ राजा का नाम था राव चंद्रसेन के द्वारा मुगलों के सामने निरंतर युद्ध है वो जारी रखा था, हार नहीं मानी थी इन्होंने और कंटिन्यू युद्ध है वो जारी रखा था। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, मारवाड़ के किस राजा ने नागौर दरबार में अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी? अब होता क्या है, कई बार प्रश्न जल्दबाजी में अपन पढ़ते हैं और ये नहीं शब्द ही इसको नहीं पढ़ते हैं और यहाँ कर बैठते हैं कि अधीनता स्वीकार की थी, तो उसमें फिर अपना ऑप्शन भी क्या है, गलत टिक हो जाता है। तो प्रश्न को आपको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना है, समय देकर पढ़ना है। देखिएगा, मारवाड़ के किस राजा ने नागौर दरबार में, नागौर का जो दरबार था उसके अंदर वो अन्य राजा थे वो अधीनता स्वीकार कर रहे थे अकबर की, लेकिन एक राजा ऐसा था उसने अकबर की जो अधीनता है वो स्वीकार नहीं करी थी और उस राजा का नाम था प्यारे बच्चों राव चंद्रसेन के द्वारा अकबर की अधीनता है स्वीकार नहीं करी गई थी। तो ये इनका नाम आपको क्या है ध्यान में रखना है। चलिए अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, मारवाड़ की पन्ना धाय, मारवाड़ की जो पन्ना धाय है किनको कहा गया है? गोरा धाय है। गोरा धाय को मारवाड़ की पन्ना धाय के नाम से पुकारा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसके अंदर क्या हो गया? सही जवाब हो गया। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, जसवंतड़ा स्थित है। जसवंतड़ा ये जो है कहाँ पर स्थित है प्यारे बच्चों, कौन से जिले में है? तो जसवंतड़ा आपका क्या है? जोधपुर जिले के अंदर स्थित है। तो आज की जो टेस्ट सीरीज थी, टेस्ट सीरीज क्रमांक 8 है, इसके जो 25 इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो मैंने आपको प्यारे बच्चों यहाँ पर बताए हैं। मेरे द्वारा जो बताई गई जानकारी, जो टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन बताए गए हैं वो आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा, जिससे आपको हर जानकारी सबसे पहले और समय पर मिल सके। इसके अलावा अगर प्यारे बच्चों आप डेली करंट अफेयर की जानकारी लेना चाहते हो तो Infusion Notes का टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम चैनल है उसको फॉलो कीजिएगा, वहां से आपको डेली करंट अफेयर की जानकारी है वो मिल जाएगी। और टेस्ट सीरीज के जुड़े क्वेश्चन मैं आपको Infusion Notes के यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताता रहूँगा। और थ्योरी का पार्ट अगर आप कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स जो सिलेबस के अनुसार आप पढ़ना चाहते हो तो Infusion Notes की वेबसाइट है infusionnotes.com, उसको विजिट कीजिएगा। वहाँ पर आपको पहले फ्री सैम्पल नोट्स पढ़ाए जाएंगे। फ्री सैम्पल नोट्स का मतलब आपको 1 रुपया भी नहीं देना होगा। पहले आप उसके सैम्पल नोट्स पढ़िएगा, उसके बाद में आप डिसाइड कीजिएगा कि आपको नोट्स कहाँ मंगवाने हैं। आप ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी नोट्स है वो घर बैठे आप मंगवा सकते हो। मेरे टी शर्ट के ऊपर जो नंबर दिए हुए हैं इनके ऊपर आप कॉल कीजिएगा या व्हाट्सएप मैसेज छोड़िएगा, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी और आपके मन में जो भी डाउट है एग्ज़ाम को लेकर, भर्ती परीक्षा को लेकर, वो सारे के सारे डाउट आपके है क्लियर किए जाएंगे। चलिए प्यारे बच्चों, मिलते हैं अपन नेक्स्ट टेस्ट सीरीज़ में। तब तक के लिए आप जो पीछे की टेस्ट सीरीज़ है इनके सारे क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस कीजिएगा। धन्यवाद। राम राम।